सबसे पहले तो आप कमेंट करके मुझे ये बताइए कि कढ़ी खाना किस किस को पसंद है, क्योंकि मेरे घर तो कढ़ी खाना हम सभी को बहुत पसंद है और अक्सर तरह तरह की कढ़ी मैं अपने घर में बनाती रहती हूँ। तो आज बन रही है मुंह में घुल जाने वाले एकदम सॉफ्ट पकौड़ों वाली मज़ेदार सी टेस्टी कढ़ी। तो सबसे पहले कढ़ी बनाने के लिए आपको लेना है दही। तो मैंने यहाँ पर दो कप लिया है दही। दही आपको खट्टा लेना है, खट्टे दही की कढ़ी बहुत ही मज़ेदार बनती है। दही को अच्छे से आपको बिलोना है, कोई भी इसमें गांठ नहीं रहनी चाहिए। तो बस दही को बिलोने के बाद अब बारी आती है इसमें बेसन डालने की। तो दो कप दही के लिए मैंने आधा कप बेसन लिया है। बेसन डालकर पहले बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। अक्सर होता क्या है, बेसन की छोटी-छोटी गांठ रह जाती है ना, तो फिर कढ़ी अच्छी नहीं लगती है, वो फटी-फटी सी लगती है। तो आप बेसन को दही में बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना। अगर आप ऐसे मिक्स नहीं कर पा रहे हैं तो दही और बेसन को मिक्सी के जार में डालकर कुछ सेकंड के लिए मिक्सी चलाना, तो अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा। अब हमने इसमें डाल दिया है पानी, तो लगभग डेढ़ लीटर के करीब पानी मैंने इसमें डाल दिया है। अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। देखिए ये जो हमारा घोल तैयार हुआ है ना, इसमें बेसन की एक भी गांठ नज़र नहीं आ रही है, अच्छे से बेसन घुल चुका है। तो बस अब इसमें डालेंगे मसाले। तो आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा कम डाला है लाल मिर्च पाउडर। अच्छी तरह इसे मिक्स कर देंगे। अभी मैंने इसमें नमक नहीं डाला है। तो मसाले हमने मिक्स कर दिए हैं और अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर मैंने एक बड़ी कढ़ाई रखी है और इसमें मैंने ये कढ़ी वाला सारा घोल डाल दिया है। अभी ये जो घोल है ना, मुझे गाढ़ा लग रहा है, तो मैंने इसमें आधा लीटर के करीब पानी और डाल दिया है। अच्छी तरीके से इसे मिक्स करना है। आपको यहाँ पर गैस का फ्लेम हाई रखना है और लगातार चलाते हुए इस कढ़ी को पकाना है। जैसे जैसे कढ़ी पकेगी ना, इसमें हल्दी का बहुत ही बढ़िया कलर आ जाएगा। देखिए अगर इस स्टेज पर आप इसे लगातार नहीं चलाएंगे ना तो कढ़ी फट सकती है, तो लगातार चलाते हुए आप इसे पकाएं। और बस अब यहाँ पर थोड़ी देर में ये देखिए कढ़ी में आ चुका है उबाल। तो बस जब कढ़ी में इस तरह उबाल आ जाए ना, उसके बाद कोई टेंशन नहीं है। आपको क्या करना है, फ्लेम लो कर देनी है और बस अब इसे धीमी धीमी आंच पर कम से कम तीस से पैंतीस मिनट के लिए पकने देना है, क्योंकि कढ़ी जितने अच्छे से पकती है ना, इसका टेस्ट उतना ही बढ़िया आता है। अब इसे लगातार चलाने की ज़रूरत नहीं है, बीच-बीच में आप इसे चलाते रहें। अब हम पकौड़ी के लिए घोल तैयार करेंगे। तो एक बाउल में मैंने यहाँ पर एक कप बेसन डाल दिया है। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन, हाथों से क्रश करते हुए डालें इसे। इसमें जा रहा है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, दो से तीन पिंच इसमें हींग डाल दें। इसमें जा रहा है यहाँ पर नमक स्वाद अनुसार। आधा चम्मच लिया है साबुत धनिया, जिसे हल्का सा क्रश कर लिया है और ये इसमें डालेंगे। इसका ना पकौड़ों में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। एक हरी मिर्च बारीक कट करके डाल दी है और इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता और इसमें पानी डालेंगे और इसका घोल बनाएंगे। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि हम पकौड़े के लिए घोल बना रहे हैं। थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और अच्छी तरह इसे मिक्स करते जाएंगे। जब भी मैं कढ़ी के लिए पकौड़े बनाती हूँ ना तो थोड़े ज़्यादा ही पकौड़े बनाती हूँ, क्योंकि मेरे घर में ये पकौड़े सबको बहुत पसंद हैं। तो आधे पकौड़े तो कढ़ी में जाने से पहले ही ख़त्म हो जाते हैं। अब यहाँ इसमें मैंने थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डाल दिया है, इससे ना पकौड़े एकदम सॉफ्ट बनेंगे। बेकिंग पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसमें मैं एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक कट करके डाल रही हूँ। अच्छे से प्याज को इस घोल में मिक्स करेंगे। ये प्याज वाले पकौड़े ना कढ़ी में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अगर आप प्याज नहीं खाते तो स्किप भी कर सकते हैं इसे। अब यहाँ हम पकौड़े बनाएंगे तो एक कढ़ाई में तेल पहले ही गर्म करने रख दिया था और बस गरम तेल में इस तरीके से हम पकौड़े बनाते जाएंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और देखिए मैं हाथों से इस तरीके से गोल गोल पकौड़े बना रही हूँ। पकौड़े का साइज़ बहुत बड़ा ना रखें क्योंकि ऑयल में जाकर ये अच्छे से फूलते हैं तो ये काफ़ी बड़े हो जाते हैं। तो उलट पलट कर इन्हें फ्राई करेंगे। और ये देखिए पकौड़े जो हैं वो बहुत अच्छे से फूल चुके हैं, साइज़ इनका काफ़ी बड़ा हो गया है। तो बस पकौड़ों को उलट पलट कर मैंने बहुत अच्छे से फ्राई किया है, कलर भी अच्छा आ चुका है। तो बस इन्हें हम कढ़ाई में से निकाल लेते हैं और सारे पकौड़े मैं इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लूँगी। अब यहाँ पर हमारी जो कढ़ी पक रही थी ना, इसे पकते हुए पूरे 25 मिनट के करीब हो चुके हैं और कढ़ी पहले से थोड़ी गाढ़ी भी हो गई है। तो बस अब यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच नमक। आप अपने स्वाद अनुसार इसमें नमक डालें और बहुत अच्छे से मिक्स कर दें। देखिए कभी भी कढ़ी में आप स्टार्टिंग में नमक ना डालें, उससे कढ़ी का फटने का डर होता है। जब कढ़ी में अच्छा सा उबाल आ जाए ना, हमेशा नमक उसके बाद ही डालें। ये देखिए हमारे पकौड़े कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। तो बस सारे पकौड़े हमें कढ़ी के अंदर डाल देने हैं, अच्छे से इसे मिक्स कर देना है। और अब कढ़ी को आप पाँच सात मिनट तक और पकने दीजिए, ताकि से जो पकौड़े हैं ना वो अच्छे से और फूल जाएं और इनके अंदर तक कढ़ी को ये सोख लें और फिर खाने में बहुत मज़ेदार लगें। तो यहाँ पर इसे हम थोड़ी देर के लिए और पकने देते हैं और तब तक कढ़ी के लिए एक मज़ेदार सा हम तड़का बना लेते हैं। तो कढ़ाई में आपको थोड़ा सा सरसों का तेल गरम करना है, उसमें आधा चम्मच जीरा डालना है और आधा चम्मच राई डाल देनी है। राई ज़रूर डालिएगा इसमें। एक चौथाई चम्मच डालना है मेथी दाना। मेथी दाना बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। आधा चम्मच साबुत धनिया को क्रश करते हुए डालें। दस पंद्रह इसमें कड़ी पत्ते डालें। एक चम्मच अदरक को घिसकर डाला है और एक चम्मच लहसुन भी मैंने घिसकर डाला है। दो मीडियम साइज़ के प्याज को इसमें बारीक कट करके डाल दिया है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है और मीडियम फ्लेम पर इन्हें थोड़ा सा भूनना है। यहाँ पर ये जो हम कढ़ी के लिए तड़का तैयार कर रहे हैं ना, इस तड़के को डालने के बाद कढ़ी का टेस्ट कई गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब एक लाल मिर्च को इसमें तोड़कर डाल दिया है, एक हरी मिर्च बारीक कट करके डाली है और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, एक चम्मच ज़रा काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये तीखा कम होता है और इससे कलर अच्छा आएगा। एक चम्मच धनिया पाउडर डाला है और इसमें डाल देंगे हम एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। सभी मसालों को बहुत अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा मसालों के साथ में ही इस प्याज को हम और कुक करेंगे। अब देखिए मसालों से ऑयल सेपरेट होने लगा है और इस स्टेज पर मैंने एक टमाटर को इसमें ग्रेट करके डाला है। टमाटर डालने से ना कढ़ी का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, लेकिन आप टमाटर को इस तरह घिस कर ही डालिएगा। अच्छे से मिक्स किया है और इसे भून लिया है। तो बस अब इस स्टेज पर आपको क्या करना है, ये जो कढ़ी हमारी पक रही है ना, इसके अंदर ये तड़का आपको डाल देना है। तो बस ये सारा मसाला इसके अंदर जाएगा और अब आप इसे बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए जैसे जैसे हमारी कढ़ी पकी है ना, पकौड़े भी बहुत अच्छे से इसमें फूल गए हैं। अब इसमें एक चम्मच भुनी हुई कसूरी मेथी को हाथों से क्रश करते हुए डालें। थोड़ा सा इसमें हरा धनिया डाल दें और अब यहाँ पर मैंने एक चौथाई चम्मच हींग को दो चम्मच पानी में भिगो के रखा था। ये हींग वाला पानी कढ़ी के अंदर डालेंगे, इससे कढ़ी में बहुत अच्छा टेस्ट और खुशबू आएगी। अच्छे से मिक्स करें, पाँच दस मिनट के लिए कढ़ी को और पकाएं और ये देखिए फिर आपकी मज़ेदार सी कढ़ी है तैयार। अब इस कढ़ी को आप गर्मा-गर्म सर्व करें। ये देखिए एकदम परफेक्ट कढ़ी बनी है। इसकी कंसिस्टेंसी भी आप देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं है, बहुत ज़्यादा पतली नहीं है, एकदम परफेक्ट है। और जो पकौड़े बने हैं ना वो एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट हैं। तो आप भी इस मज़ेदार सी सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाले पकौड़े वाली कढ़ी को ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।